pro kabaddi season 10 का आरंभ आज से हो रहा है एंड आज के दिन दो मैचेस खेले जाएंगे। मैच नंबर वन के बारे में तो हमने बात कर लिया, अब बात करते हैं मैच नंबर टू के बारे में। मैच नंबर टू खेला जाएगा U Mumba versus UP Yoddhas के बीच में एंड इस मुकाबले में दोनों ही टीम्स की क्या Starting 7 होने वाली है, कौन से प्लेयर्स पर ज्यादा नजर रहेगी एंड मेरी क्या प्रिडिक्शन है इस मुकाबले को लेके, आइए इस वीडियो में जानते हैं। फटाफट मैच की इन्फो के बारे में जान लेते तो मैच नंबर टू है जो यहाँ पे UP Yoddhas versus U Mumba के बीच में खेला जाएगा रात के नौ बजे E K A arena by Transstadia Ahmedabad में। हेड टू हेड रिकॉर्ड्स पर नजर डाल लेते दोनों ही टीम्स आमने सामने दस बार भिड़ चुकी है, जहां पे U Mumba की टीम चार बार जीती है एंड वहीं पे यूपी योद्धास की टीम पांच बार जीती है एंड एक बार जो मैच है वो यहाँ पे टाई हुआ है। प्रीवियस बैटल की बात की जाए तो पीकेएल नाइन में लेटेस्ट बैटल में यूपी योद्धास की टीम ने U Mumba को थर्टी एट बाय ट्वेंटी एट के स्कोर से हराया है। तो ओवरऑल आंकड़ों की बात की जाए तो यूपी योद्धास की टीम स्लाइटली आगे चल रही है। Starting 7 पर नजर डाल लेते हैं, शुरुआत करते हैं U Mumba के साथ। तो U Mumba की Starting 7 आप देख सकते हो, जहां पे हमें देखने को मिल जाएंगे रेडर्स में गुमान सिंह, आमिर मोहम्मद जाफर दनेश एंड जय भगवान। डिफेंडर्स में देखने को मिल जाएंगे सुरेंद्र सिंह, महेंद्र सिंह, रिंकू शर्मा एंड गिरीश एरनाक, जहां पे सुरेंद्र राइट कवर के डिफेंडर, महेंद्र सिंह लेफ्ट कवर के defender, Rinku Sharma right corner के defender and Girish Ernak left corner के डिफेंडर। तो ये U Mumba की Starting 7 इस मुकाबले में रहने वाली है। यूपी योद्धास की बात की जाए तो यूपी योद्धास की Starting 7 भी आप देख सकते हो, जहां पे हमें रेडर्स में देखने को मिल जाएंगे प्रदीप नरवाल, सुरेंद्र गिल एंड विजय मलिक। डिफेंडर्स में देखने को मिल जाएंगे आशु सिंह, हरेंद्र कुमार, नितेश कुमार एंड सुमित सांगवान, जहां पे आशु सिंह राइट कवर के defender, Harendra Kumar left cover के defender, Nitesh Kumar right corner के defender and Sumit Sangwan left corner के डिफेंडर देखने को मिल रहे हैं। तो ये यहाँ पे यूपी योद्धास की Starting 7 रहने वाली है। अब मैं आपको बता दूं आज pro kabaddi स्टार्ट हो रहा है एंड अगर आपको हर एक मैच के अपडेट सबसे पहले जानने हैं, because अब स्टार्ट हो चुका है, कुछ ना कुछ बड़े अपडेट्स आएंगे एंड ना ही सिर्फ बड़े अपडेट्स, कुछ एक्सक्लूसिव न्यूज़ भी जो आते हैं वो आपको हमारे Telegram चैनल पर सबसे पहले देखने को मिल जाएगा। तो जिन्होंने भी हमारा Telegram चैनल ज्वाइन नहीं किया है फटाफट ज्वाइन कर लो। जितने भी अपडेट्स होते हैं, मैच के कवरेज है, सब कुछ आपको हमारे ऑफिशियल Telegram चैनल पे देखने को मिल जाएगा। Telegram पे जाके आप at the rate sports univ seven search कर सकते हो, नहीं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी आपको लिंक दे देने वाला हूं, आप फटाफट जाके ज्वाइन कर लीजिए हर एक अपडेट के लिए। दोनों ही टीम्स की Starting 7 को फटाफट कंपेयर कर लेते हैं। तो दोनों ही टीम्स की Starting 7 आप अपने स्क्रीन पे देख ही सकते हो, जहां पे U Mumba की रेडर्स की बात की जाए तो गुमान सिंह, आमिर मोहम्मद जाफर दनेश एंड जय भगवान देखने को मिल रहे हैं। यूपी योद्धास के रेडर्स में प्रदीप नरवाल, सुरेंद्र गिल एंड साथ ही साथ विजय मलिक देखने को मिल रहे हैं। गुमान सिंह पिछले सीजन अच्छा खेले थे, आमिर मोहम्मद जाफर दिनेश डेब्यू करने वाले एंड जय भगवान पिछले सीजन डिसेंट सा परफॉर्मेंस दिखाए थे। वहीं पे यूपी योद्धास की टीम से प्रदीप नरवाल ने बाईस मैच में दो सौ बीस रेड पॉइंट स्कोर किया एंड वहीं पे सुरेंद्र गिल ने चौदह मैच में एक सौ पैंतालीस रेड पॉइंट स्कोर किए। विजय मलिक ज्यादा मैचेस नहीं खेले लेकिन अच्छे रेडर है, फॉर्म में है। तो यहाँ पे एक्सपीरियंस भी यूपी योद्धास के पास है ज्यादा। रेडर्स की बात की जाए तो मुझे लगता है कि रेडर्स में यूपी योद्धास की टीम जीत चुकी है। कवर डिफेंडर्स का कंपैरिजन किया जाए तो यू मुंबा के cover defender Surinder Singh and Mahendra Singh है एंड वहीं पे यूपी योद्धास के cover defenders Ashu Singh and Harendra Kumar है। सुरेंद्र सिंह यू मुंबा के फॉर्म में है, महेंद्र सिंह यू मुंबा के फॉर्म में है, वहीं पे यूपी योद्धास के आशु सिंह फॉर्म में है, लेकिन हरेंद्र कुमार अच्छे फॉर्म में नहीं है। पिछले सीजन 21 मैचेस में 26 पॉइंट स्कोर किए थे, जिसके कारण यहाँ पे स्लाइटली डाउन जा रही है यूपी योद्धास की टीम एंड कवर डिफेंडर्स में यू मुंबा की टीम ये राउंड जीत चुकी है। कॉर्नर डिफेंडर्स की बात की जाए तो हमें यू मुंबा के रिंकू शर्मा एंड गिरीश एर्नाक देखने को मिल जाएंगे एंड वहीं पे यूपी योद्धास के देखने को मिल जाएंगे नितेश कुमार एंड सुमित सांगवान। नितेश कुमार एंड सुमित सांगवान का जो कॉर्नर डुओ है वो बहुत ही ज़्यादा फेमस है, लेकिन दिक्कत यह है कि नितेश कुमार पिछले दो सीजन से वैसा परफॉर्मेंस नहीं दिखा पा रहे। वहीं पे रिंकू शर्मा एंड गिरीश एर्नाक बहुत ही अच्छे फॉर्म में है, लेकिन ये कहना गलत नहीं होगा कि आ, नीतीश कुमार एंड सुमित सांगवान दोनों ही जब खेलते हैं तो कभी भी फॉर्म में आ सकते। तो मुझे लगता है कि जो कॉर्नर डुओ का यहाँ पे कंपैरिजन है दोनों ही तरफ इक्वल जा रहा है एंड मुझे लगता है कि दोनों ही टीम्स का कॉर्नर डुओ बराबरी स्ट्रॉन्ग दिख रहा है। तो जो स्कोर है वो यहाँ पे टू टू निकल के आ रहा है, यू मुंबा का दो एंड यूपी योद्धास का दो, तो दोनों टीम्स अच्छी दिख रही है, स्ट्रॉन्ग दिख रही है। अब यहाँ पे बात करते हैं players to watch out for के बारे में, कौन से प्लेयर्स पर ज्यादा नजरें रहने वाली है। यू मुंबा की बात की जाए तो यू मुंबा के खेमे से आ, सबसे ज्यादा नजरें मुझे लगता है कि गिरीश एर्नाक पे रहने वाली है। गिरीश एर्नाक जब पिछले सीजन बंगाल वॉरियर्स की टीम की तरफ से खेले थे बहुत ही अच्छे फॉर्म में थे। 18 मैचेस में 51 पॉइंट्स इन्होंने स्कोर किया। एक डिफेंडर से 50 टैकल पॉइंट स्कोर करना एक बहुत बड़ी बात है। तो मुझे लगता है कि गिरीश एर्नाक इस बार वैसे ही फॉर्म को कंटिन्यू करेंगे। एंड यूपी योद्धास की बात की जाए तो प्रदीप नरवाल पे ही सबकी नजरें रहने वाली है। डुबकी किंग रिकॉर्ड ब्रेकर कैसा परफॉर्मेंस दिखाते इस मुकाबले में वो तो सब देखेंगे ही। 22 मैचेस में आठ दो सौ बीस रेड पॉइंट स्कोर किए थे पिछले सीजन एंड देखते हैं कि कैसा परफॉर्मेंस दिखाते हैं। एंड आखिरी सेगमेंट की तरफ बढ़े जो यहाँ पे प्रेडिक्शन राउंड है, मेरी क्या प्रेडिक्शन है, मैं अपने तीन प्रेडिक्शन देने वाला हूँ इस मैच के रिगार्डिंग। मुझे लगता है कि तीन या फिर तीन से ज्यादा रेडर्स इस मैच में सुपर टेन स्कोर करने वाले। अब यू मुंबा की टीम से तीन हो सकते या फिर दोनों का कंबाइन करके तीन हो सकते, लेकिन मुझे लगता है कि तीन या फिर तीन से ज्यादा रेडर्स सुपर टेन स्कोर करेंगे। अब ये प्रेडिक्शन करेक्ट होने के कम चांसेस है, लेकिन मैंने प्रेडिक्ट कर दिया। एंड दूसरा प्रेडिक्शन है कि ये मुकाबला क्लोज जाएगा एंड इतना क्लोज जाएगा कि जो मार्जिन है वो यहाँ पे सात से कम होने वाला है। ये भी थोड़ा बोल्ड प्रेडिक्शन है, देखते क्या होता है। एंड तीसरा प्रेडिक्शन ये है कि यूपी योद्धास की टीम ये मुकाबला जीतेगी।
ऐसा मुझे लगता है। यू मुंबा के फैंस नाराज मत होइए, मेरा प्रेडिक्शन ऑलवेज गलत जाता है, तो यू मुंबा के फैंस उल्टा सेलिब्रेट कर सकते हैं इस प्रेडिक्शन को सुनने के बाद। अब आपको क्या लगता है कौन सी टीम मुकाबला जीतेगी? अगर आपको लगता है कि यू मुंबा की टीम मुकाबला जीतेगी तो आप कमेंट सेक्शन में ऑरेंज हार्ट को स्पैम कर सकते हो। एंड अगर आपको लगता है कि यूपी योद्धास की टीम मुकाबला जीतेगी तो आप रेड हार्ट स्पैम कर सकते हो। एंड अभी फिलहाल के लिए अगर आपने मैच नंबर वन जो Telugu Titans and Gujarat Giants के बीच में खेला जाएगा वो मैच का प्रीव्यू नहीं देखा है तो लेफ्ट साइड पे क्लिक करके देख सकते हो। एंड PKL Season 10 कहाँ पे लाइव आने वाला है, जो टेलीकास्ट के डिटेल्स है वो भी मैंने शेयर किया है, वो वाला वीडियो देखने के लिए आप राइट साइड पे क्लिक करके देख सकते हो। तब तक मैं मिलता हूं ऐसे एक और नए इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। Thanks for watching.